Hello everyone, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मेरा नाम है MANENDRA SINGH GOLA और आप जुड़े हुए हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मैं हमेशा एक्साइटेड रहता हूं क्योंकि मेरे अंदर जो ड्रीम है वो हमेशा जिंदा रहता है और जिस व्यक्ति के अंदर ड्रीम हमेशा जिंदा रहेगा वो हमेशा एक्साइटेड रहेगा और हमेशा अपने सपनों के लिए काम करता रहेगा। जिस तरीके से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कभी भी किसी भी व्यक्ति को अपनी बातों से जवाब नहीं दिया बल्कि अपनी कलम से और अपने अचीवमेंट से जवाब दिया, बिल्कुल उसी तरीके से हमें भी अपनी लाइफ के अंदर सिर्फ और सिर्फ अचीवमेंट से ही जवाब देना है और यह अचीवमेंट आप सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ से पा सकते हैं, वह है अपने ड्रीम को स्ट्रांग बनाना। जितना आप स्ट्रांग बना सकते हैं, जितना आप स्ट्रांग बना सकते हैं, जितना आप स्ट्रांग बना सकते हैं, आप अपने ड्रीम को जो उतना ज़्यादा स्ट्रांग आप बना लीजिए, क्योंकि आपको ये महसूस होना चाहिए कि आप अपने ड्रीम को अगर जब तक पूरा ना कर ले तब तक आपको चैन नहीं आएगा। ये ONPASSIVE है और ONPASSIVE के अंदर एक एक ड्रीम को यहाँ पर 100% पूरा होना है। जो भी आपका ड्रीम है, छोटा हो, बड़ा हो, मिडिल हो, कैसा भी ड्रीम हो, लेकिन हमेशा एस मुफारेह सर क्या कहते हैं कि आप अपने ड्रीम को बड़ा कर लीजिए, क्योंकि यह एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और यहाँ पर आपका बड़े से बड़ा ड्रीम जरूर पूरा होगा, पूरा होगा, 110% पूरा होगा। इसलिए इस ड्रीम को सबसे ज्यादा पावरफुल माना जाता है इस दुनिया के अंदर। जो सपने देखते हैं, खुली आंखों से सपने देखते हैं और वो हमेशा अपने सपनों के लिए काम करते हैं, वो अपनी लाइफ में बहुत बड़ा अचीवमेंट हासिल कर पाते हैं। हर एक व्यक्ति का ड्रीम होता है इस दुनिया के अंदर, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसका ड्रीम नहीं होता है। हर एक व्यक्ति का ड्रीम होता है, लेकिन कुछ लोगों के ड्रीम ऐसे होते हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ एक छोटे समय के लिए आते हैं और उसके बाद वो खत्म हो जाते हैं। लेकिन कुछ लोगों के ड्रीम ऐसे होते हैं जो हमेशा उसको फॉलो करते रहते हैं, हमेशा उसके पीछे भागते रहते हैं, उसके लिए काम करते रहते हैं और आज हम उसी की वजह से आज यहाँ पर हैं। आज बहुत सारे लोग अपने बड़े से बड़े ड्रीम को पूरा करना चाहते हैं और इसलिए आज वो यहाँ पर बने हुए हैं। आज ONPASSIVE उनकी ज़िंदगी में आ चुका है। हर एक ड्रीम हर एक किसी की ज़िंदगी में होता है, लेकिन हर कोई व्यक्ति हर ड्रीम को पूरा नहीं कर पाता है। ड्रीम ही आपकी लाइफ को चेंज कर सकता है, इस बात को हमेशा ध्यान रखना। ड्रीम ही आपकी लाइफ को चेंज कर सकता है। इसके अलावा इस दुनिया के अंदर ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है, ऐसी कोई भी ताकत नहीं है जो कि आपके लाइफ को पूरी तरीके से चेंज कर सके। आज अगर आप ONPASSIVE के अंदर बने हुए हैं तो आप यहाँ पर एक बहुत बड़ा ड्रीम लेके आए हैं, आप बहुत कुछ सोच के आए हैं अपने बारे में, अपनी फैमिली के बारे में, या फिर अपने और भी बहुत कुछ यहाँ पर करना चाहते हैं। इस प्रोजेक्ट को देखने के बाद में कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा पोटेंशियल छुपा हुआ है, उस पोटेंशियल को देखते हुए आपका जो ड्रीम है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग यहाँ पर हो चुका है। बिना ड्रीम के लाइफ कुछ भी नहीं है। जी हाँ, जिसकी लाइफ में ड्रीम नहीं है, जिसकी लाइफ में सपने नहीं है, जिसकी लाइफ में कुछ कर गुजरने की चाहत नहीं है, वो अपनी लाइफ में कुछ कर नहीं पाएगा। जी हाँ, 100%। क्यों आया, क्यों चला गया, कौन याद करेगा उनके लिए। लेकिन अगर आप कुछ अच्छा करके जाएंगे यहाँ से तो पूरी दुनिया आपको याद करेगी यहाँ पे। इसलिए यहाँ पे हम सब लोगों की लाइफ के अंदर जो एस मुफारेह सर ने एक अपॉर्चुनिटी दे करके एक ड्रीम को फिर से जिंदा किया है, उस जिंदा किए हुए ड्रीम को हमें फिर से मारना नहीं है, बल्कि अपने ड्रीम को और भी ज़्यादा स्ट्रांग बना लेना है। लेकिन एक बात हमेशा ध्यान रखना कि अपने ड्रीम की हमेशा जो है एक वैल्यू होती है और आप इस ड्रीम को कभी भी किसी के साथ जो है एक्सप्लेन मत करना, कभी किसी के साथ जो है मत शेयर करना, क्योंकि जब तक आपका ड्रीम पूरा ना हो जाए, क्योंकि आपके ड्रीम को, आपके सपनों को समझने की उस सामने वाले व्यक्ति के अंदर औकात होनी चाहिए, समझ होनी चाहिए, योग्यता होनी चाहिए, तभी आपको जो है सामने वाले व्यक्ति को अपने ड्रीम के बारे में बताना चाहिए। अदरवाइज किसी भी हाल में अपने ड्रीम को सिर्फ और सिर्फ अपने पास तक ही सीमित रखना है। आपको क्या करना है अपनी लाइफ के अंदर, क्योंकि यहाँ पर जिस तरीके से हमें एक रेवेन्यू आने वाला है, जिस तरीके से हमारी फाइनेंशियल सुनामी आने वाली है, उस फाइनेंशियल सुनामी का आप किस तरीके से यूटिलाइजेशन करना चाहते हैं, कहाँ कहाँ आपके ड्रीम्स हैं, क्या क्या आप इस आप इस दुनिया के लिए, अपनी फैमिली के लिए करना चाहते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ आप अपने तक ही सीमित रखना। जिसके बिना आप जी नहीं सकते, मैं मानता हूं, वो सिर्फ और सिर्फ और कुछ नहीं है, वो है आपका ड्रीम। क्योंकि आप अगर हमेशा अपने सपनों के बारे में सोचते रहते हैं तो ऊपर वाला आपको एक मौका ज़रूर देता है, जिसके माध्यम से आपके ड्रीम हमेशा पूरे होंगे और वो हमें एक मौका ONPASSIVE के रूप में मिल चुका है। लोगों ने आपको बहुत सताया होगा, लोगों ने आपसे बहुत कुछ कहा होगा, लोगों ने आपसे बहुत कुछ जो है करवाया भी होगा, लेकिन अगर आज आप उनको जवाब देना चाहते हैं जो बहुत सारे लोग उल्टा सीधा बोलते हैं, तो इसके लिए आपको अपने अंदर एक जो ज्वाला जो है, एक लॉ जो है, वो है ड्रीम की, उसको कभी भी बुझने नहीं देना है। पागल लोगों ने हमेशा इतिहास रच, रचा हुआ है, आपको पता है। और आज एस मुफारे सर पिछले चार साल से पाँच साल से जो यहाँ पर एक कारवां कर रहे हैं, एक मेहनत कर रहे हैं, एक पूरा प्रोजेक्ट बना रहे हैं, एक सिस्टम बना रहे हैं। अदरवाइज अगर आप उनकी जगह होते तो आपके घर वाले ज़रूर कहते कि पिछले पाँच सालों से तुम क्या कर रहे हो, पाँच सालों से अभी तक तुमने कुछ भी हासिल नहीं किया है, पाँच सालों से सिर्फ और सिर्फ तुम खर्च किए जा रहे हो, लेकिन कमाए एक भी पैसा नहीं है। तो यहाँ पे एक सिस्टम क्रिएट किया जा रहा है जो कि सिर्फ और सिर्फ एस मुफारे सर को पता है कि ये पाँच साल के अंदर हमने क्या किया है और अगला पाँच साल जो आने वाले हैं, अगले पाँच साल जो आने वाले हैं, उसके अंदर जो है क्या होने वाला है। तो इसलिए हमेशा जो पागल लोग होते हैं ना, वो ही हमेशा इतिहास को रचते हैं। ऐसी कौन सी चीज़ है जिसको देखकर बाकी लोगों की जो है जल जाती है, वो है आपका ड्रीम। हमेशा ध्यान रखना, बहुत सारे लोग आपसे जेलसी भी करने वाले होंगे आने वाले टाइम के अंदर, जिसके बारे में सोचकर आपकी नींद उड़ जाती है, वो है आपका ड्रीम। हमेशा ध्यान रखना, अगर आपका ड्रीम बिल्कुल रियल है, अगर आपने उसको सबकॉन्शियस माइंड के अंदर बिठा रखा है, अगर आपने वो एक इमोशनल ड्रीम क्रिएट कर लिया है जिसको सोच करके आपकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, हंड्रेड परसेंट वह ड्रीम आपका ज़रूर पूरा होगा और आपको नींद भी नहीं आएगी जब तक कि आपका वो ड्रीम पूरा ना हो जाए। जिसके बारे में सोचकर आपको हमेशा गुस्सा आ जाता है। कभी-कभी क्या होता है कि बहुत सारे लोग आपसे उल्टा सीधा बोलते हैं तो हमारे मन में गुस्सा भी आ जाता है कि ये व्यक्ति जो है बहुत बोलता है, ये व्यक्ति पता नहीं क्या-क्या बोलता रहता है।
लेकिन उसको नहीं पता कि हम किस रास्ते पर जा रहे हैं। बहुत सारे लोगों को घमंड भी होता है अपने किसी भी चीज़ का, हेल्थ का, वेल्थ का या किसी भी और भी चीज़ का। तो यहाँ पर उन सारी चीज़ों को उन लोगों को नहीं पता कि यहाँ पर हम जो है किस तरीके से अपने ड्रीम को पूरा करने जा रहे हैं। सो खुद को प्रूफ करना आपका एक ड्रीम हो सकता है। मैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ यही कहना चाहूँगा कि यहाँ पर जितने भी लोग हैं इस ONPASSIVE फैमिली के अंदर जो मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, कम से कम आपके मन में एक चीज़ तो होनी चाहिए कि आपको अपने आप को प्रूफ करना है, यहाँ पे अपने आप को सिद्ध करना है कि मैं यहाँ पर बिल्कुल निकम्मा नहीं हूँ, नाकारा नहीं हूँ, मैं यहाँ पर जो है नालायक नहीं हूँ, मैं यहाँ पर कुछ अलग करने की कोशिश कर रहा हूँ और मैं यहाँ पर उन सारी चीज़ों को 100% अपनी लाइफ के अंदर जो है ज़रूर हासिल करूँगा, जो कि हमारे ख़ानदान के अंदर आज तक किसी ने भी जो हासिल नहीं किया होगा। तो अपने आप को प्रूफ करना भी आपका एक मकसद हो सकता है, आपका एक ड्रीम हो सकता है कि मुझे यहाँ पर अपने आप को प्रूफ करना है। अपने आप को प्रूफ करने के साथ साथ आपको अपने दम पर एक लग्जरी लाइफ बनाना भी आपका एक ड्रीम होता है, क्योंकि इस दुनिया के अंदर बहुत ही कम लोग होते हैं जो कि अपनी मर्जी की ज़िंदगी यहाँ पर जी पाते हैं। कल मैं मार्टी डेगामो सर का एक सेशन देख रहा था और उसके बारे में जब मैंने सुना कि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो कि नाइन टू फाइव की जॉब करते हैं, वो अपनी मर्जी की ज़िंदगी कभी भी नहीं जी पाते हैं। वो हमेशा अगर दस दिन की अगर उनको छुट्टियाँ भी मिलती हैं तो वो उन छुट्टियों को भी जो है अच्छी तरीके से नहीं बिता पाते हैं, हमेशा उनको कोई ना कोई टेंशन सताती ही रहती है। तो ये एक ऐसी लाइफ हमारे हम सब लोगों की यहाँ पर मिलने वाली है कि आप और हम सब लोग मिल करके यहाँ पर एक लग्जरी लाइफ में यहाँ पर अपनी लाइफ को बदलने वाले हैं। और ONPASSIVE अपने दम पर आपको अपनी लाइफ को लग्जरी लाइफ में बदलने का एक मौका देती है। यहाँ पर आपको एक चीज़ पता होगी कि यहाँ पर टाइम फ्रीडम और मनी फ्रीडम के बारे में बात की जाती है, यानी कि टोटल फ्रीडम के बारे में बात की जाती है। और ये जो टोटल फ्रीडम होता है ये दुनिया का सबसे बड़ा ड्रीम होता है, ये सबसे बड़ा अचीवमेंट होता है, जो कि कम समय में अगर कोई व्यक्ति रिटायरमेंट हो जाता है, रिटायर हो जाता है, यानी कि कम समय में अपने आप को हर तरीके से जो है फ्री कर लेता है, वही दुनिया का सबसे शक्तिशाली इंसान ही माना जाता है, सबसे पावरफुल इंसान यहाँ पर माना जाता है। और यह दुनिया का सबसे बड़ा ड्रीम होता है और आपको इस ड्रीम को हर हाल में जो है ONPASSIVE के माध्यम से पूरा करना ही करना है। इसलिए आपको अपना जो ड्रीम है वो हमेशा आपको जिंदा बना के रखना है, आपको हमेशा अपने ड्रीम के लिए जो है सोचते रहना है, उसके बारे में हमेशा उसको फॉलो करते रहना है। और यहाँ ONPASSIVE के अंदर आपको हर एक चीज़ यहाँ पर आपको सीखती रहनी है जो कि आपको आपके ड्रीम तक पहुँचाने में आपकी हेल्प कर रही है। सो बस लिख डालो अपने एक कोरे कागज पर अपने एक ड्रीम को, चिपका दो पोस्टर अपने कमरे के अंदर, याद करते रहो अपने ड्रीम को ताकि हर दिन एक नई रफ्तार आपको यहाँ पर मिलती रहे काम करने के लिए। बस आपको जैसे ही यहाँ पर एक नई रफ्तार मिलती है, आपके काम करने की रफ्तार बहुत बड़ी और दुगनी हो जाती है। ONPASSIVE बहुत ही जल्दी पूरी दुनिया के अंदर कमर्शियल होने जा रहा है, बस थोड़ा सा इंतजार करिए। और यहाँ पे एस मुफारे सर पूरी तैयारी में लगे हुए हैं, जिस तरीके से हम यहाँ पर अपने ड्रीम को भी हासिल कर पाएँ, प्लस इसके अलावा हम दूसरे लोगों को भी जो है उनके ड्रीम को पूरा करने में हम उनकी हेल्प भी कर पाएँ। Thank you so much, have a nice day. We are so in it to win it. May you fulfil your dream. जीत हमेशा उसी की होगी जिसकी तैयारी अच्छी होगी।